सब्सें महत्वपूण तिथि एकादशी की तिथि को बहुत ही पावन तिथि कहा जाता है कि अगर इस दिन नियम के अनुसार व्रत आदि किया जाए तो विक्ति को पुन्ने की प्राप्ति होती है माघ महीने के शुक्णपक्ष के ऎकादशी को जया कादशी कहाजाता है जो कि इस बार पांच फर्वरी के दिन पढ़ रही है जी हाँ आपको बदा दें अगर कोई एकादशी का व्रत करता है तो व्रत के दोरान गन्ने के रसका फलाहार किया जाता है इसके अलावा अगर आप इस दिन शुब दिन कुछ बातों का ध्यान रखते हैं तो इससे मालक्ष्मी और भगवान विश्नु बहुत ही ज्यादा प्रसन हो जाते हैं लेकिन उसी के साथ आज हम आपको कुछ ऐसे काम बताएंगे जो कि आपको जयायकादशी के दिन जरूर करने हैं जिसकी वज़ा से हमेशा भगवान विश्नु की कृपा आपके उपर बनी रहेगे अगर आप जयायकादशी का व्रत कर रहे हैं तो इस दिन आप अपने साफ मन से भगवान विश्नु की पूझा आरजना करें वहीं अगर आप जयायकादशी का व्रत रख रहे हैं तो आप दसमी तिथी को एक समय आहार करें आप जया एकादशी वाले दिन भगवान विश्नु जी का ध्यान करके संकल्प करें और भगवान विश्नु को धूब दीप चंदनफल तिल पंचामरित से उनकी पूजा जरूर करें आप जया एकादशी वृत पर नारायन स्त्रोत और विश्नु सहस्त्र नाम का पार्ट भी जरूर करें इसके अलावा आपको ये भी बता दे, इस दिन किसी भी तरह के बुरे काम करने से बचे किसी को धुखन देने से बचे, किसी को जूट बोलने से बचे, इसी के साथ कर दो कर दो